का इतवार कब है? जी हाँ, छठ के बाद का इतवार कब है और इस इतवार में क्या प्रसाद बनता है, कैसे करना चाहिए और क्या पहन, कौन से कपड़े पहनना चाहिए। जी हाँ, और उसके बाद होता है छः, जी हाँ, छः महीना तक इतवार किया जाता है, जिसमें एक मंथ का इतवार छोड़ दिया जाता है। और उस छः महीने, पाँच महीने का जो इतवार होता है उसमें क्या-क्या प्रसाद खाना चाहिए, जी हाँ, ये भी मैं आज बताने वाली हूँ। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, aghan ka Itwar kab hai, छठ के बाद का इतवार कब है और ये कब किया जाता है। जी हाँ, ये शुक्ल पक्ष के इतवार को किया जाता है और इस बार जो है वो 17 और 24, जी हाँ, ये दो इतवार पड़ रहा है। आप दोनों में से कोई भी इतवार कर सकती हैं। और इसमें जो है प्रसाद जो है वो बनता है चूड़ा, जी हाँ, चूड़ा और दूध का। अगहन में जो है वो धान नया नया कटता है तो सारे लोग चूड़ा का प्रसाद चढ़ाते हैं और बहुत लोग हैं जो नैवेद्य निकालते हैं, बहुत लोग जो हैं वो अर्घ देते हैं। जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मेरे यहाँ अर्घ दिया जाता है। जी हाँ, वो गोल जो होता है, छिपली बोलिए, बरगुना बोलिए या चंगेरा बोलिए, तो उसमें दिया जाता है। सूप का यूज इसमें नहीं होता है। जी हाँ, इसमें सूप से अर्घ नहीं दिया जाता, सूप से जो अर्घ होता है वो छठ में दिया जाता है। और कपड़ा जो पहनते हैं, जी हाँ, कपड़ा जो पहना जाता है वो है छठ का। जी हाँ, अगर आप पहली बार छठ उठाए हैं तो छठ का जो कपड़ा है वही पहली या दूसरी बार जब भी आप करते हैं छठ इतवार, तो छठ का ही कपड़ा पहना जाता है, उसी से छठ इतवार शुरू किया जाता है। और उसके बाद जी हाँ, वही पहन के किया जाता है। और छठ इतवार का नियम क्या है, तो सबसे पहले जी हाँ, नहा खाई होता है। कोई भी पर्व में नहा खाई किया जाता है और इसमें जो है आम के दतवन से मुंह धोया जाता है। जी हाँ, आम के दतवन से मुंह धोया जाता है और नाखून काटा जाता है, पैर रंगा जाता है, फिर नहाया, बाल धो के नहाया जाता है, फिर सूर्य देव को जल देते हैं। जी हाँ, हमारे शास्त्रों में सूर्य को बहुत ही, आजकल के जो कलयुग दुनिया है उसमें आप साक्षात सूर्य देव को देख सकते हैं। बाकी देव को तो हम लोग महसूस कर सकते हैं, लेकिन सूर्य देव को देख सकते हैं और इनकी विधि विधान से पूजा की जाती है। सूर्य भगवान का पूजा में नियम है कि आप इसमें तेल बिल्कुल भी नहीं ले सकते हैं और नमक बिल्कुल भी नहीं, नहीं ले सकते हैं। तो सेंधा नमक का यूज होता है नहा खाए के रोज़, और उसमें भी नॉन वेज का कोई भी बर्तन नहीं है। जी हाँ, आजकल बहुत लोग बहुत पूजा पाठ करने लगे हैं, तो मैं उन लोगों को कहूँगी कि जो आपका नॉन वेज का बर्तन है उसे अलग कर लीजिए और वेज का जो है वो अलग कर लीजिए, या अलग ही सब कुछ कर दीजिए ताकि पूजा पाठ में कोई दिक्कत ना हो आपको। और उसके बाद जी हाँ, अगर आप चूल्हा एक ही रखते हैं तो कहते हैं अग्नि, पानी और लोहा, जी हाँ, ये तीन चीज़ चीज़ जो है वो कभी अछूता नहीं होता है। तो अगर आपका गैस चूल्हा हो गया हो तो उसको अच्छे से साफ़ करके गंगा जल से छिड़क के स्वच्छ करके आप उसमें आप नहा खाए का प्रसाद बना सकती हैं, दूध बॉयल भी कर सकती हैं। और अगहन का जो, और हमारे यहाँ जो है वो अर्घ देने के बाद जी हाँ हम लोग खरना करते हैं, खरना करते हैं। और फिर से मैं एक बार बता दूं, ये जो है शुक्ल पक्ष में किया जाता है और दोनों शुक्ल पक्ष में किया जाता है। और इस बार जो है 17 और 24 तारीख दिसंबर और 24 दिसंबर, ये दो दो इतवार है, दोनों इतवार आप कर सकते हैं जो कि अगहन का इतवार है। और जी हाँ, आप आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, जी हाँ नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि कौन से इतवार में कौन सा प्रसाद बनता है। जी हाँ, तो फ़िलहाल मैं अभी बताई अगहन का। जी हाँ, अगहन के इतवार में कौन सा प्रसाद निकाला जाता है, कौन सा प्रसाद खाया जाता है, तो आप लोग को मैं बता दी। ये इसमें चूड़ा और दूध का प्रसाद मीठा के साथ बनाया जाता है और यही लोग खाते हैं जो पूजा करते हैं, छठ इतवार का पूजा करते हैं और अगहन का इतवार का उठाते हैं, उनके वो जो है वो चूड़ा और मीठा दूध का प्रसाद खाते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.